Untitled chapter. रात का समय, सब अपने अपने कमरे में थे। वही काव्या अपने फोन पर बात कर वापस से अपने कमरे में जा रही थी कि तभी कोई उसे उसकी कमर से पकड़कर खींच लेता है। ये सब इतनी जल्दी हुआ था कि काव्या को कुछ समझ नहीं आता। काव्या चीखे उसे पहले ही वो इंसान उसके मुंह को कवर कर देता है और काव्या को एक कमरे में खींचकर कमरे का दरवाज़ा अंदर से बंद कर देता है। काव्या जल्दी से उसे खुद से छुड़वाने की कोशिश करती है, पर वो उस इंसान के पकड़ से छूट नहीं पाती। वो इंसान उसे कमरे को वॉल से लगा देता है। काव्या जल्दी से उस इंसान को देखती है और अगले ही पल वो नॉर्मल होने लगती है, क्योंकि उसके सामने कोई और नहीं बल्कि विवान था, जिसे देख काव्या नॉर्मल हो जाती है। काव्या के नॉर्मल होते ही विवान अपना हाथ उसके मुंह से हटा देता है। काव्या विवान को देख अपनी नजरें नीचे कर लेती है, क्योंकि विवान की आंखें एकदम लाल थी, जिसे देखकर काव्या को डर लग रहा था। उसने आज पहली बार विवान के ऐसे एक्सप्रेशन देखे थे। विवान काव्या को देखते हुए गुस्से में, कौन हो तुम? विवान की बात सुन काव्या के हाथ उसके ड्रेस पर कस जाते हैं, पर उसके मुंह से कुछ नहीं निकलता। काव्या को ना बोलते देख विवान को और गुस्सा आने लगता है। विवान दांत पीसते हुए, मैंने कुछ पूछा, कौन हो तुम? काव्या अभी भी विवान के बातों का कोई जवाब नहीं देती। काव्या को समझ ही नहीं आ रहा था कि वो क्या बोले। उसे अच्छे से यकीन था कि विवान ने उसकी ओर सिया को सारी बातें सुन ली थी, इसलिए उससे कुछ बोला नहीं जा रहा था। विवान काव्या को बोलता ना देख गुस्से में काव्या के सर के बगल में जोरदार घुसा वॉल पर मार देता है। विवान गुस्से में अंडरस्को आंसर मी। विवान को ऐसा करते देख काव्या बुरी तरह से डर जाती है और उसके आंखों से आंसू बहने निकलते हैं। पर विवान जैसे जो वॉल पर घुसा मरता है, उसके हाथों से खून बहने लगता है, जिसे देख काव्या जल्दी से विवान का हाथ पकड़ते हुए, विवान ये क्या किया? विवान अपना हाथ खींचकर काव्या से छुड़वाते हुए, मेरे सवाल का जवाब दो, कौन हो तुम? कहते हुए विवान अपने दोनों हाथों से काव्या के कंधों कर कसकर पकड़ लेता है, जिस वजह से वो दोनों एक दूसरे के बेहद करीब आ जाते हैं। काव्या विवान को समझते हुए, देखो विवान, जो तुमने सुना वो सच नहीं। काव्या ने इतना ही कहा था कि तभी विवान काव्या के चेहरे को अपने हाथों से दबाते हुए मैंने जो पूछा उसका जवाब दो, मेरे पसेंस को मत आजमाओ। और हाँ, अब झूठ मत बोलना, मुझे झूठ से बहुत नफरत है। इतना कहकर विवान काव्या का चेहरा झटक देता है। काव्या भरे गले से अनाथ हूँ मैं एक, जिसका कोई भी नहीं है इस दुनिया में। काव्या की बात सुन विवान कहता है, कैसे होगा तुम्हारा इस दुनिया में कोई, जिसे मैंने अपना बनाना चाहा, वो मुझसे ही फरेब करता रहा। मेरे साथ रहकर मेरे ही भाई के खिलाफ जासूसी करनी चाहिए, उसे तकलीफ देनी चाहिए। काव्या जल्दी से, विवान तुम गलत समझ रहे हो, जो हुआ वो बस हालात की वजह से होता चला गया। हम बस करण की इंफॉर्मेशन निकल रहे थे, उन्हें कुछ नुकसान नहीं पहचाना चाहा। विवान काव्या के कमर को कसकर पकड़, मेरे होते हुए मेरे भाई को कोई नुकसान भी नहीं पहुंचा सकता। काव्या दर्द से अपनी आंखें बंद कर, विवान मुझे दर्द हो रहा है, छोड़ो मुझे। विवान काव्या की कमर को और कसते हुए, इसे ज्यादा दर्द यहाँ हो रहा है, कहते हुए विवान काव्या का हाथ अपने दिल पर रख देता है। काव्या विवान की आंखों में देखने लगती है। विवान आगे कहते हुए, पहली लड़की हो मेरी जिंदगी की जिसे मैंने चाहा, पर मुझे मिला क्या धोखा। धोखेबाज हो तुम, धोखे से मेरी जिंदगी में आई, मेरे दिल के साथ खेला। तुम जैसी लड़की किसी के दिल में बसने लायक नहीं। काव्या विवान के आंखों में देख रही थी, जहां उसे दर्द साफ नजर आ रहा था। काव्या भरी आंखों से, विवान जो भी हुआ वो सब मैं तुम्हें बताना चाहती थी, पर विवान काव्या को देखते हुए, पर क्या? बाद में पता चला कि जब मैं तुमसे प्यार करता हूँ तो अब अगर तुमने मुझे सब बता दिया तो मैं तुम्हें छोड़कर चला जाऊंगा, और तुम चाहती थी कि मुझे अपने प्यार में फंसा कर मुझे तड़पता हुआ छोड़कर चली जाओ। काव्या विवान की आंखों में देखते हुए, मैंने कब कहा कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ? मैंने तो हमेशा यही कहा कि हमारा साथ में कोई फ्यूचर नहीं है। मैंने कभी तुम्हें झूठी होप नहीं दी विवान। विवान काव्या की आगे कुछ कहे उसे पहले ही उसके होंठों पर अपने होंठ रख देता है। ये सब इतनी अचानक से होने से काव्या की आंखें हैरानी से फैल जाती है। विवान काव्या को बहुत बुरी तरह से किस कर रहा था। वो अपना सारा गुस्सा काव्या को इस तरह किस कर निकाल रहा था। वो काव्या को किस कम बाइट ज्यादा कर रहा था। वही काव्या वैसे ही खड़ी थी। वो उसे अपने किए की सजा समझ कुछ रिएक्ट नहीं कर रही थी। करीब दस मिनट बाद विवान काव्या के होंठों को छोड़ता है। काव्या के होंठों से खून बह रहा था, जो विवान के होंठों पर भी थी। विवान अपना सिर काव्या के सर से जोड़कर, आज के बाद ना मेरे दिल में ना मेरे ऑफिस में तुम्हारी कोई जगह नहीं है। आज के बाद मुझे अपना चेहरा कभी मत दिखाना। काव्या भरी आंखों से अनजाने में मैंने तुम्हें बहुत दर्द दिया है, अब तुम्हें कोई दर्द नहीं दूंगी। सिया और करण की शादी के बाद में तुम्हें कभी अपना चेहरा भी नहीं दिखाऊंगी। काव्या की बात पूरी होते ही विवान उसे छोड़ देता है। विवान काव्या को तरफ पीट कर चली जाओ अब, अगर कुछ देर और रही तो मैं वो कर दूंगा जिसका गिल्ट मुझे पूरी जिंदगी रहेगा। विवान की बात सुन काव्या भरी आंखों से बिना कुछ कहे वहां से चली जाती है। काव्या का कमरा। सिया कमरे की बालकनी में खड़ी थी और आज की सारी बातें सोच रही थी। सिया खुद से करण ने मेरे लिए ये सब किया ताकि मेरे जो भी अरमान से शादी को लेकर वो पूरे हो सके। तुमने गलत तो मेरे साथ बहुत किया है करण, पर उसे भी ज्यादा तुमने मेरी खुशियों के लिए वो किया है जो करना हर किसी के बस की बात नहीं। अब तक तुम जो मेरे लिए कर रहे थे वो तुम्हारा गिल्ट कम करने के लिए था, पर अब जो तुम मेरे लिए कर रहे हो ये तुम्हारा प्यार दिखा रहा है जिसे मैंने आज तुम्हारी आंखों में देखा। तभी पीछे से कोई सिया के कंधे पर हाथ रखता है। सिया पलट कर देखती है, वह काव्या खड़ी थी। काव्या सिया से क्या सोच रही है? सिया काव्या को देखते हुए बस कुछ खास नहीं, आज जो सब हुआ बस उसी के बारे में सोच रही हूँ। काव्या सिया के बागल में आते हुए आज करण ने तेरे लिए वो किया है जो सिर्फ एक आशिक अपने महबूब के लिए करता है। सिया सामने देखते हुए करण मुझसे सच में प्यार करता है और आज वो प्यार मैंने उसके आंखों में देखा। काव्या सिया को देख और तू तू नहीं करती उसे प्यार? काव्या का सवाल सुन सिया काव्या को देखने लगती है, पर उसकी बातों का कोई जवाब नहीं देती। काव्या सिया को चुप देख मैंने कुछ पूछा, सिया तू करण से प्यार नहीं करती? सिया कमरे में जाते हुए बहुत रात हो गई है, हमें सोना चाहिए। इतना कहकर सिया कमरे में चली जाती है। सिया के जाने के बाद काव्या अपने मन में मैं बस यही चाहती हूँ सिया की तुझे भी करण से प्यार हो जाए और तू उसके साथ खुश रहे। उसके बाद मैं ये शहर छोड़कर चली जाऊंगी, क्योंकि अब मैं विवान को और हट नहीं कर सकती, ना ही उसकी फीलिंग्स के साथ खेल सकती हूँ। उसके बाद काव्या भी कमरे में चली जाती है। अनटाइटल्ड चैप्टर। नेक्स्ट डे सब विला के बाहर अपनी अपनी कार में बैठ रहे थे। प्रिया जी, राधा जी, रवि जी और रमन जी एक कार में थे। मानसी और जीत वो भी एक कार में थे। वही करण और सिया भी एक कार में थे। बस विवान, काव्या, जय और जिया एक कार में थे।
आयु के एग्जाम थे जिस वजह से वो बाद में आने वाला था। सब उसे छोड़कर ही राजस्थान जा रहे थे। कुछ ही पलों में सब अपनी अपनी कार में बैठकर विला के गेट के बाहर निकल जाते हैं। विवान की कार। विवान और जय आगे बैठे हुए थे और जया और काव्या पीछे बैठी हुए थी। दोनों विंडो के बाहर न नज़ारा देख रही थी। कर में एक रोमांटिक सा सॉन्ग प्ले हो रहा था। काव्या कब से नोटिस कर रही थी कि विवान उसकी तरफ एक बार भी नहीं देख रहा, पर काव्या कुछ रिएक्ट नहीं कर रही थी। उसके चेहरे पर अपने लिए काव्या को नाराजगी साफ साफ नजर आ रही थी। वही जिया फ्रंट मिरर से जय को बड़े प्यार से निहार रही थी, जिसे जय भी फील कर पा रहा था, पर वो कुछ रिएक्ट नहीं कर रहा था क्योंकि अब उसे ये सब अच्छा लगने लगा था। जिया विवान से, विवान भाई एक बार पूछें। विवान ड्राइव करते हुए अंडरस्को हम पूछो। जिया जय को देखते हुए, आपको कैसा लाइफ पार्टनर चाहिए? मेरा मतलब कैसा होना चाहिए? आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस होगी उनके लिए? विवान जिया की बात सुन फ्रंट मिरर से काव्या को देखता है, जो उसे ही देख रही थी। विवान बोलते हुए, वो मुझसे कभी झूठ ना कहे, मेरे जज्बातों का मजाक ना बनाए और मुझे हर वो बार बताए जो मुझे जानना जरूरी हो। जिया विवान से, बस भाई और कुछ नहीं, मतलब सुंदर हो, सुशील हो। विवान ड्राइव करते हुए, नहीं, मेरे लिए हर चीज़ से ऊपर है लॉयल्टी, उसके सिवा मेरे लिए एक रिश्ते में और कुछ मायने नहीं रखता। कहते हुए विवान काव्या को मिरर में देखता है। काव्या को सब समझ आ रहा था कि विवान से सब किसे कह रहा है। करण और सिया की कार। कर ड्राइवर ड्राइव कर रहा था। करण अपने लैपटॉप पर हमेशा की तरह अपना काम कर रहा था। वही सिया मिरर के बाहर देख रही थी और अपने मन में करण को भला बुरा कहे जा रही थी। सिया अपने मन में, जब पूरे रास्ते काम ही करना था तो मुझे अपने साथ क्यों लेकर आया? अच्छा भला मैं सबके साथ उनकी कार में मस्ती करते हुए जाती, काम से कम ऐसे बोर तो नहीं होना पड़ता। सिया पलट कर करण को देखती है और फिर लाचारी से वापस से विंडो के बाहर देखने लगती है। करण सिया से, क्या हुआ वुड बी वाइफ, ऐसे क्यों गुस्से में मुझे घूर रही हो? सिया पलट कर गुस्से में घूरू नहीं तो क्या करूँ? अगर तुम्हें प्यार रास्ते यूं ही काम करना था तो मेरे साथ इस कार में क्यों आए? इसे अच्छा तो मैं बाकी सबके साथ चली जाती और एंजॉय करती। करण अपना लैपटॉप बंद करते हुए, अच्छा तो इसलिए आप नाराज है, तो बताओ क्या करूं मैं जो तुम्हारा गुस्सा कम हो सके? सिया करण से, ये भी मुझे बताना होगा। करण सिया को देखते हुए, इतना गुस्सा सेहत के लिए अच्छा नहीं है वाइफी।
जो पूछना है सीधा सीधा पूछो, ऐसे गुस्सा होने का नाटक करने की कोई जरूरत नहीं है। सिया करण को घूरते हुए, ये दोबारा शादी करने का ख्याल कहाँ से आया तुम्हारे दिल में? करण सिया को देखते हुए, तुम ही चाहती थी ना कि तुम भी बाकी लड़कियों की तरह अपनी शादी के लिए तैयारियां कर सको, खुश हो सको, सारे फंक्शन एंजॉय कर सको। सिया करण से, मैंने तो ऐसा नहीं कहा था। करण सिया के करीब जाते हुए, हर बात कहने की नहीं होती सिया, कुछ बातें खामोशियां ही बता देती है। करण की बातें सुन सिया उसकी आंखों में देखने लगती है, जहां आज फिर उसे अपने लिए प्यार नजर आ रहा था। करण भी एक तक सिया की आंखों में देखने लगता है। करण अब सिया के बेहद करीब आ चुका था। करण कार का पार्टीशन ऑन कर सिया को कमर से पकड़ अपने बिल्कुल करीब कर लेता है। सिया करण की बाहों में जा लगती है। करण सिया के गाल को अपने होंठों से छू लेता है, जिसे सिया सिहर उठती है, पर आज वो करण से छूटने की कोई कोशिश नहीं करती। करण सिया के कान में प्यार करता हूँ, इसलिए चाहता हूँ अब सब वैसे हो जैसा मेरा प्यार चाहता है। शायद जिस वजह से तुम हमारा रिश्ता नहीं अपना पा रही, ये शादी उस वजह को खत्म कर दे। सिया के हाथ करण के कंधों पर थे, जो कस जाते हैं। करण सिया से आशा है अब जो भी होगा तुम उसे अपने दिल से अपनाओगी। इतना कहकर करण सिया से दूर होकर उसका चेहरा देखने लगता है। सिया करण से मुझे वक्त लगेगा करण। करण सिया को देखते हुए मैं इंतजार करूंगा, जब तक तुम खुद इस रिश्ते को नहीं अपना लेती तब तक मैं तुम पर ये रिश्ता नहीं थोपूंगा। सिया करण की आंखों में देखते हुए इंतजार करना आसान नहीं होगा, क्योंकि मुझे खुद नहीं पता कि मुझे कितना वक्त चाहिए। करण सिया से वादा करता हूँ अपनी आखिरी सांस तक बिना एक भी गीला सिकवे के तुम्हारा इंतजार करूँगा। करण की बात सुन सिया एक तक उसे देखने लगती है। दोनों के चेहरे अभी भी बेहद करीब थे। सिया को पता नहीं क्या होता है और वो अपना सिर करण के सीने पर रख देती है और अपनी आंखें बंद कर लेती है। सिया को ये हरकत देख पहले तो करण चौंक जाता है, पर उसके बाद ही उसके फेस पर एक छोटी सी स्माइल आ जाती है। सिया अपने मन में उलझने खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही। चाहती हूँ सब भूल कर आगे बढ़ूं, पर पता नहीं क्यों हर बार कदम पीछे हो जाते हैं। Untitled chapter Rajasthan. सबकी कार राजस्थान के जयपुर की रोड पर चली जा रही थी। सब विंडो से बाहर देखते हुए जयपुर की खूबसूरती देख रहे थे। कुछ ही देर सबकी कार जयपुर के एक शाही महल के सामने आकर रुकती है।
सभी लोग कार से उतर जाते हैं। सिया आंखें फाड़े वो महल देख रही थी, क्योंकि वो देखने में बेहद खूबसूरत था। वो एकदम महलों जैसा लग रहा था। सिया ने आज पहली बार अपनी जिंदगी में ऐसा कुछ देखा था। यही हाल काव्या का भी था, क्योंकि उसने भी आज पहली बार ही ये सब देखा था। सिया करण ये ये कितना खूबसूरत है करण। करण सिया का हाथ पकड़ते हुए तुम्हारा ही महल है तो खूबसूरत तो होगा ना। इतना कहकर करण सिया का हाथ पकड़ आगे बढ़ जाता है। सभी लोग एक साथ महल के अंदर एंटर करते हैं। तभी उनके सामने एक लड़का आता है उन्हें वेलकम करने के लिए। वो लड़का देखने में बेहद अट्रैक्टिव था। उसका ऑरा बहुत प्रेजेंटेबल था। प्रिया जी उस लड़के को देख कैसे हो अक्ष। अक्ष उनके पैर छूते हुए अंडरस्को एकदम अच्छा हूँ चाची। उसके बाद अक्ष बारी बारी सबसे मिलता है। प्रिया जी सिया को अक्ष से मिलते हुए सिया बेटा इनसे मिलो, ये है अक्ष ठाकुर, इस महल के मालिक और पापा मतलब तुम्हारे दादाजी के बचपन के जिगरी दोस्त का पोता, ये हमारे फैमिली मेंबर में से एक है। प्रिया जी की बात सुन सिया स्माइल करते हुए हेलो अक्ष, अच्छा कहा तुमसे मिलकर। इतना कहकर सिया और अक्ष एक दूसरे से हैंडशेक करते हैं। सबसे लास्ट में अक्ष करण के पास आकर अक्ष करण को हग करते हुए अंडरस्को कैसा है दोस्त। अक्ष की बात सुन करण के फेस पर स्माइल आ जाती है। करण स्माइल करते हुए मैं तो ठीक हूँ पर तू कुछ ज्यादा खुश नजर नहीं आ रहा। करण की बात सुन अक्ष के एक्सप्रेशन चेंज हो जाते हैं। अक्ष सब की तरफ देख आप सब कमरे में जाए, मैंने सारी अरेंजमेंट करा दी, आप सब फ्रेश होकर आइए, तब तक मैं डिनर लगवाता हूँ। अक्ष की बात सुन सब अपने अपने कमरे में चले जाते हैं। सबके जाने के बाद वहाँ काव्या आती है। काव्या का कुछ सामना कार में ही रह गया था, जिसे लेने के लिए काव्या को थोड़ा वक्त लग जाता है। अक्ष काव्या को देख जी आप। काव्या आपके आसपास देखते हुए बाकी सब कहाँ गए। अक्ष काव्या से आप भी मुंबई ये आए हैं। काव्या अक्ष से जी मैं सिया की दोस्त हूँ। काव्या काव्या की बात सुन अक्ष मुस्कुराते हुए काव्या आई सामने अपना हाथ बढ़ाकर वेलकम मिस काव्या। अक्ष काव्या भी मुस्कुराते हुए underscore nice to meet you Aksh. Aksh Kavya से सब अपने कमरे में फ्रेश होने गए हैं, आप भी जाए और फ्रेश हो जाए। अक्ष की बात सुन काव्या पर मुझे जाना कहा है। अक्ष इधर उधर देखता है पर उसे वहाँ कोई मैड नजर नहीं आती। अक्ष काव्या से चलिए मैं आपको आपके कमरे तक छोड़ देता हूँ। अक्ष की बात सुन काव्या हाँ में सिर हिला देती है और दोनों वापस से मुस्कुराते हुए आपस में बात करते हुए वहाँ से कमरे की तरफ जाने लगते हैं।
वही विवान दूर से खड़ा ये सब देख रहा था। पता नहीं क्यों विवान को काव्या का इस तरह हंस हंस कर अक्ष से बात करना बिल्कुल भी पसंद नहीं आता। विवान गुस्से में कल तक रो रही थी, मुझसे माफ़ी मांग रही थी और अब चेहरे पर एक सिकन तक नहीं है और एक अनजान लड़के से हंस हंस कर बातें कर रही है। रात का समय, सब डिनर कर अपने अपने कमरे में जा चुके थे। ऑलरेडी सब ट्रैवल कर बहुत थक चुके थे और परसों से शादी की रस्में में भी शुरू होने वाली थी, जिस वजह से सब अपने अपने कमरे में आराम कर रहे थे। काव्या और सिया एक कमरे में थे। काव्या सोफे पर बैठकर विवान और अपने बीच हुए बातचीत के बारे में सोच रही थी। वही सिया बेड पर बैठे करण के ख्यालों में गुम थी कि तभी गेट नोक होता है। सिया और काव्या एक दूसरे की तरफ देखने लगती है, क्योंकि अब काफ़ी रात हो चुकी थी और अब कौन होगा। उसके बाद काव्या उठकर दरवाज़ा खोलती है। उसके सामने करण था। सिया भी गेट की तरफ देख रही थी, पर काव्या के खड़े होने की वजह से उसे दिख नहीं रहा था कि गेट पर कौन खड़ा है। सिया पीछे से कौन है काव्या? काव्या कुछ कहे उसे पहले करण काव्या सिया को मत बताओ मैं हूँ, मुझे बस सिया के साथ एक घंटा अकेले में स्पेंड करना है। क्या तुम? इतना कहकर करण चुप हो जाता है। वही करण को बात सुन काव्या के फेस पर हल्की सी स्माइल आ जाती है। काव्या स्माइल कर आपकी ही बीवी है, एक घंटा क्या जितना वक्त चाहिए इतना बिताए, फिलहाल के लिए मैं जा रही हूँ, एंजॉय योर टाइम टुगेदर। इतना कहकर काव्या बिना सिया को कुछ कहे कमरे से निकल जाती है। काव्या को जाता देख सिया काव्या कहाँ जा रही है इस वक्त और कौन है गेट? सिया कहते कहते रुक जाती है, क्योंकि अब उसके सामने करण था। करण जल्दी से कमरे का गेट अंदर से बंद कर देता है। सिया करण को वहां देख करण तुम इस वक्त यहाँ क्या कर रहे हो? करण अपने कदम सिया की तरफ बढ़ने लगता है। करण को अपनी तरफ आता देख सिया अपने कदम पीछे लेने लगती है। सिया पीछे जाते हुए करण तुम ये क्या कर रहे हो? अगर किसी ने तुम्हें देख लिया तो? आगे सिया कुछ कहती उसे पहले ही वो जाकर दीवार से जा लगती है। करण सिया के एकदम करीब आकर अपने दोनों हाथ उसके दोनों साइड रख लेता है। सिया और करण एक दूसरे के आंखों में देखने लगते हैं। करण सिया की आंखों में देखते हुए तुम अभी भी मेरी बीवी हो, मैं जब चाहूँ जैसे चाहूँ तुमसे मिलने आ सकता हूँ, मुझे कोई नहीं रोक सकता। कहते हुए करण सिया के होंठों की तरफ बढ़ने लगता है। करण को करीब आता देख सिया की सांसें तेज हो जाती है, पर वो कुछ रिएक्ट नहीं करती, बस अपनी आंखें कसकर बंद कर लेती है। अनटाइटल्ड चैप्टर। करण और सिया इस वक्त एक दूसरे के बेहद करीब खड़े हुए थे और एक दूसरे की आंखों में देख रहे थे। करण सिया के होंठों की तरफ देखते हुए कैसा लगा जयपुर? सिया अपने कांपते हुए होंठों से अच्छा अच्छा लगा। करण सिया से तुम्हारी आवाज़ क्यों लड़खड़ा रही है? करण का सवाल सुन सिया म से करण को घूरने लगती है, क्योंकि सिया को अच्छे से पता था कि करण उससे परेशान करने के लिए ऐसा कह रहा है। दरअसल करण सिया के बहुत करीब खड़ा था, जिस वजह से सिया को काफ़ी अनकंफर्टेबल फील हो रहा था। एक यही वजह थी कि सिया करण से कुछ कह नहीं पा रही थी। सिया करण को धक्का देकर खुद से दूर कर देती है। करण सिया से दूर हो जाता है। सिया करण के बगल से निकलकर बेड पर बैठते हुए इस वक्त मेरे कमरे में क्या कर रहे हो करण? करण सिया के बगल में बैठते हुए मेरा आना तुम्हें अच्छा नहीं लगा। सिया करण को देखते हुए अगर मेरा जवाब ना हो तो? करण सिया की आंखों में देखते हुए तो तुम्हें जवाब देने की ज़रूरत नहीं है, बिकॉज मैं नहीं चाहता कि तुम मुझसे झूठ बोलो, क्योंकि तुम चाहे जो भी कहो पर तुम्हारी आंखों ने मुझे सब बता दिया है। सिया हैरानी से करण को देखते हुए क्या बता दिया है मेरी आंखों ने? करण सिया को कमर से पकड़ खुद के करीब करते हुए यही कि अब तुम्हारे दिल में मेरे लिए भले मोहब्बत ना हो पर नफरत भी नहीं है। तुम्हें भले मेरे साथ रहना अच्छा नहीं लगता हो, पर मेरा साथ तुम्हें अच्छा लगता है। सिया करण की बात सुन करण की आंखों में देखने लगती है। सिया करण को देख अपने मन में सही कहा, अब इस दिल में तुम्हारे लिए नफरत तो नहीं है, पर अब जो एहसास है वह एहसास क्या है वह मुझे नहीं पता, और यह एहसास मेरे लिए नफरत से भी ज़्यादा खतरनाक है, क्योंकि मुझे खुद पता नहीं चल रहा है कि ये दिल तुम्हारे लिए क्या महसूस करता है। क्यों मुझे जब तुम नहीं नजर आते तो एक बेचैनी से मेरे दिल में उठती है। तुम्हारा साथ ना चाहते हुए भी अच्छा लगता है, पता नहीं यह एहसास क्यों है। करण सिया को देखते हुए जो एहसास है मेरे लिए तुम्हारे दिल में उसे समझने की कोशिश करो सिया। सिया करण से महसूस करना इतना आसान नहीं है करण। करण सिया को देख इतना मुश्किल भी नहीं। इतना कहकर करण सिया के गाल पर किस कर लेता है, जिसे सिया एकदम से फ्रिज हो जाती है। करण सिया के कान में बहुत मुश्किल हो रहा है अब तुमसे दूर रहना। अब ये दिल तुम्हारा साथ चाहता है, तुम्हें चाहता है। इतना कहकर करण सिया के कान को बाइट कर लेता है।
सिया करण की बातें सुन अपनी नजरें नीचे कर लेती है। करण सिया को देख, तुम तो अभी से शर्मा गई, अभी तो मैंने किस किया भी नहीं। करण की बात सुन सिया के गाल लाल होने लगते हैं, क्योंकि करण के हाथ सिया की खुली कमर पर बेहद सेंशुअल वे में टच हो रहे थे। करण सिया से आगे कहते हुए, आगे तुम्हें शर्माने के इसे भी ज़्यादा मौके दूंगा ऑन आवर फर्स्ट नाइट। इतना कहकर करण नॉटी स्माइल करते हुए सिया को देख आई विंक कर देता है। वही सिया करण की बातें सुन और शर्माने लगती है। करण को इस वक्त सिया बहुत प्यारी लग रही थी। करण बिना एक भी पल गवाए सिया के चीन को पकड़ उसका फेस ऊपर कर अपने होंठ सिया के होंठों पर रख देता है। सिया की आंखें हैरानी से फैल जाती है, क्योंकि करण बिना किसी वार्निंग के सिया को किस कर रहा था। करण अपनी आंखें बंद कर सिया को बड़े पैशन शन के साथ किस करने लगता है। सिया भी आज करण को रोक नहीं रही थी, वह बस फ्रिज होकर करण जो करने कर रहा था उसे करने दे रही थी। सिया को कुछ रिजेक्ट कर देना देखकर और भी पैशनेटली सिया को किस करने लगता है। धीरे धीरे सिया अपनी आंखें बंद कर देती है। सिया और करण दोनों की आंखें बंद थी। करण के हाथ सिया की खुली कमर पर चल रहे थे, वही सिया के हाथ करण के कंधों पर कसते जा रहे थे। करीब आधे घंटे बाद करण सिया के होंठ को छोड़ता है। सिया के होंठ एकदम चेरी जैसे रेड हो गए थे। वह सिया के गाल भी और उसका पूरा चेहरा लाल हो गया था। सिया की अपनी नजरें झुकाकर नीचे देखने लगती है। करण सिया के बाल उसके कान के पीछे करते हुए सॉरी पर आज खुद को कंट्रोल नहीं कर पाया। करण की बात पर सिया कोई जवाब नहीं देती। वही करण सिया के फोरहेड पर एक किस कर कमरे से बाहर निकल जाता है। करण के जाते ही अचानक से सिया के फेस पर एक छोटी सी स्माइल आ जाती है। वही दूसरे तरफ काव्या विला के बाहर गार्डन में अकेले बैठी हुए थी। तभी उसे अपने पीछे किसी की प्रेजेंस फील होती है। काव्या पलट कर देखती है तो वहाँ उसे अक्स खड़ा हुआ दिखता है। अक्ष काव्या के बाजू में आकर बैठे हुए, तुम इस वक्त यहाँ क्या कर रही हो? काव्या अक्ष को देख बस कुछ नहीं, नींद नहीं आ रही थी इसलिए यह आकर बैठ गई। काव्या को बात सुन अक्ष की हंसी छूट जाती है। अक्ष को हंसता देख काव्या उसे ना समझी में देखने लगती है। काव्या अक्ष से, तुम हंस क्यों रहे हो? अक्ष काव्या को देखते हुए, तुम झूठ बोल रही हो इसलिए मेरी हंसी निकल गई। काव्या हैरानी से, कौन सा झूठ? काव्या और अक्ष आपस में बात कर रहे थे कि तभी विवान जो बालकनी में फोन पर बात कर रहा था उसकी नज़र उन दोनों पर पड़ती है।
जिसे देख विवान की आंखें लाल हो जाती है। इस वक्त काव्या और अक्ष को यूं अकेला बाहर देख उसे गुस्सा आने लगता है। वही काव्या को बातों का जवाब देते हुए अक्ष कहता है, मुझे पता है करण भाई सिया भाभी से मिलने गए हैं, इसलिए तुम यहाँ बैठी हो। अक्ष की बात सुन काव्या भी अपनी जिप को दांतों के बीच फंसा कर हंसने लगती है। कुछ ही देर में दोनों जोर जोर से हंसने लगते हैं कि तभी वहां अचानक से विवान आता है। विवान को वहां देख काव्या जो मुस्कुरा रही थी उसकी स्माइल गायब हो जाती है, क्योंकि विवान के फेस पर काव्या को गुस्सा साफ साफ नजर आ रहा था। अक्ष विवान से कुछ कहता उसे पहले ही विवान बिना कुछ बोले काव्या का हाथ पकड़ उसे तेजी से खींचते हुए अपने साथ ले जाने लगता है। काव्या को पता लग गया था कि विवान काफ़ी गुस्से में है, इसलिए वो भी विवान को कुछ नहीं कहती, बिना बोले उसके पीछे खींची चली जाती है। वही अक्ष को विवान का ये बिहेवियर काफ़ी अजीब लगता है, पर फिर अक्ष ज़्यादा ध्यान दिए बिना अपने कमरे की तरफ बढ़ जाता है। वही विवान काव्या का हाथ पकड़ उसे खींचते हुए अपने कमरे में लेकर आता है और कमरे में लाकर काव्या का हाथ झटक उसे बेड पर धक्का मारकर कमरे का दरवाज़ा अंदर से बंद कर देता है। काव्या कुछ कहती उसे पहले ही विवान कमरे का डोर बंद कर अपने कदम काव्या की तरफ बढ़ने लगता है। विवान की आंखें लाल थी, जिस वजह से काव्या काफ़ी डर जाती है और उसके मुंह में से एक भी शब्द नहीं निकलता। Untitled chapter. विवान कमरे का गेट बंद कर अपने कदम काव्या की तरफ बढ़ाने लगता है। काव्या सहमी नजरों से विवान को देख रही थी। विवान बैग तक पहुंचे उसे पहले ही काव्या जल्दी से बेड से खड़ी होकर विवान के बगल से जाने लगती है। काव्या जैसे ही विवान के बगल से निकलती है वैसे ही विवान काव्या की कमर पकड़ उसे अपने करीब खींच लेता है, जिसे काव्या सीधा विवान के सुने से जा लगाती है। काव्या विवान की बाहों में खड़ी थी। काव्या खुद को छुड़ाते हुए अंडरस्को विवान छोड़ो मुझे। विवान काव्या पर अपनी पकड़ मजबूत करते हुए नीचे इस वक्त तुम क्या कर रही थी कहते हुए विवान की आवाज में सख्ती साफ नजर आ रही थी। काव्या विवान से वो वो मैं वो विवान काव्या को अपने और करीब कर मैंने जो पूछा उसका सीधा सीधा जवाब दो। काव्या अपनी नजरें नीचे कर विवान मुझे जाने दो प्लीज। काव्या को बात बदलते देख विवान को और ज्यादा गुस्सा आने लगता है।
विवान गुस्से में मैंने जो पूछा उसका जवाब दो। विवान की टोन सुन काव्या को भी गुस्सा आने लगता है, क्यों दूं मैं तुम्हें जवाब? तुम होते कौन हो मुझसे ये सब पूछने वाले? विवान काव्या के गाल को दबाते हुए तो वो कौन लगता है जिसके साथ इतनी रात गए घर के बाहर अकेले बैठी हुए थी। काव्या विवान का हाथ झटक, वो चाहे मेरा जो भी हो तुम्हें क्या फर्क पड़ता है, मैं उसके साथ अकेले बैठूं या कुछ भी करूं। काव्या को बातें विवान और गुस्सा दिला रही थी। विवान काव्या को अपने बाहों में उठाकर बेड पर पटक देता है, जिसे काव्या की आह निकल जाती है। विवान बिना एक पल गवाए काव्या के ऊपर आ जाता है। विवान को ऐसा करते देख काव्या की सांसें थम जाती है। विवान काव्या के दोनों हाथों को अपने हाथ से पकड़ उसके सिर के ऊपर ले जाता है। काव्या विवान को दूर करते हुए छोड़ो मुझे विवान, ये क्या बदतमीजी है। विवान काव्या पर अपनी पकड़ कसते हुए जिस तरह तुम जो चाहो वो कर सकती हो, वैसे ही मैं जो चाहूँ वो मैं करूँगा। इतना कहकर विवान अपने एक हाथ से अपनी शर्ट के बटन खोलने लगता है, जिसे काव्या की आंखें हैरानी से फैल जाती है। काव्या हकलाते हुए अंडरस्को ये ये क्या कर रहे हो तुम विवान? विवान अपनी शर्ट उतारते हुए जो मेरा मन कर रहा है वो। विवान अपनी शर्ट बैग से नीचे फेंक देता है और काव्या के चेहरे के तरफ बढ़ने लगता है, जिसे काव्या कसकर अपनी आंखें बंद कर लेती है। कुछ पल बाद काव्या को अपने सीने पर कुछ भार महसूस होता है। काव्या आंखें खोल के देखती है तो विवान उसके ऊपर अपनी आंखें बंद करके लेटा हुआ था। विवान ने बच्चों को तरह अपने हाथ काव्या की कमर पर लपेटे हुए थे। विवान जिसके चेहरे पर अभी कुछ देर पहले बेहिसाब गुस्सा था, अब इसके चेहरे पर काव्या साफ साफ एक सुकून देख सकती थी। विवान को देख अचानक ही काव्या के होंठों पर एक छोटी सी स्माइल आ जाती है और उसके हाथ अपने आप विवान के बालों में चले जाते हैं। कुछ ही देर में वैसे ही काव्या की आंख भी लग जाती है। नेक्स्ट डे सिया रेडी होकर अपने कमरे से बाहर निकल काव्या को ढूंढ रही थी, क्योंकि रात भर काव्या कमरे में नहीं आई थी कि तभी सिया करण के कमरे से सामने से निकलती है। तभी उसकी नजरें करण पर पड़ती है। करण शर्ट लेस मिरर के सामने खड़ा था। उसके बालों से तब तक पानी गिर रहा था। सिया एक तक करण को देखने लगती है। करण से एक पैक्स एब्स काफी अट्रैक्टिव लग रहे थे। सिया खोई हुई सिया करण को देख रही थी कि तभी दो हाथ सिया को एकदम से कमरे के अंदर खींच लेते हैं।
सिया कुछ रिएक्ट करती उसे पहले करण उसे वॉल से लगाकर उसके आंखों में देखने लगता है। करण को देख सिया कुछ रिएक्ट नहीं करती। करण सिया को देखते हुए मुझे ताक रही थी। सिया अपनी नजरें इधर उधर करते हुए नहीं, वो तो मैं बस बस। करण सिया के चेहरे के करीब जाते हुए में तो वो बस क्या। सिया अपना स्काईवा गटकते हुए मैं तुम्हें नहीं देख। सिया आगे कुछ कहती उसे पहले ही करण सिया के और करीब आ जाता है, जिसे सिया के आगे के शब्द उसके मुंह में ही रह जाते हैं। दोनों एक दूसरे के इतने करीब थे कि दोनों के बीच हवा जाने तक की भी जगह नहीं थी। करण सिया के चीन को उठाते हुए हस्बैंड हूँ तुम्हारा, मुझे देखने का हक है तुम्हें, जिस तरह मुझे है, कहते हुए करण की नजरें सिया के गर्दन से होते हुए नीचे की ओर जाने लगते हैं। सिया ने आज सफ़ेद टॉप और ब्लैक जीन्स पहनी हुई थी, जिसका गला थोड़ा डीप था। करण की बातें सुन सिया उसे हैरानी से देखने लगती है। तभी सिया करण की नजरें कहीं और देख उन्हें फॉलो करती है। करण की नजरें फॉलो करते ही सिया की आंखें हैरानी से फैल जाती है। सिया जल्दी से खुद का टॉप सुधारते हुए करण को घूरने लगती है। करण डेविल स्माइल करते हुए घूरने की जरूरत नहीं है बीवी। फिर करण सिया के कान के पास आकर धीरे से मैंने पहले ही सब देख लिया है बीवी, कहते हुए करण सिया के कान पर बाइट कर लेता है, जिसे सिया को आह निकल जाती है। साथ ही करण की बातें सुन सिया के गाल टमाटर जैसे लाल हो जाते हैं। करण सिया के फेस को देख उसके गालों को अपने होंठों से छू लेता है, जिसे सिया सिहर जाती है। सिया गहरी सांस लेते हुए तुमने कहा था कि तुम बिना मेरी मर्जी के मेरे करीब नहीं आओगे। करण सिया को देखते हुए हाँ कहा था, इसीलिए तो मैं तुम्हारे उस तरह से करीब नहीं आता। और रही बात कल रात की, तो मैंने कल ही कहा था कि मुझसे कंट्रोल नहीं हुआ, जिसके लिए मैंने सॉरी कहा था। सिया करण को घूरते हुए और अभी के लिए। करण सिया के होंठों को देखते हुए अभी तो मैंने कुछ नहीं किया। सिया करण को घेरते हुए अंडस को जुठे झूठ क्यों बोल रहे हो, तुमने अभी मुझे गाल। इतना कहकर सिया चुप हो जाती है। करण सिया को छेड़ते हुए बोलो क्या किया मैंने अभी, चुप क्यों हो गए। करण की बातें सुन सिया के पास कोई जवाब नहीं रहता, इसलिए मौका देख सिया करण को धक्का देकर कमरे से भाग जाती है।